हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में Retrenchment Strategy को डिस्कस करेंगे। तो Retrenchment Strategy क्या होता है? ये एक Corporate Strategy होती है जिसका एम होता है स्केल ऑफ ऑपरेशंस को डिक्रीज़ करना, कंपनी के स्केल ऑफ ऑपरेशन को डिक्रीज़ करना। इट मीन्स क्या हो गया, जनरली जब हम strategy फ्रेम करते हैं तो आगे बढ़ने के लिए करते हैं ना, इम्प्रूव करने के लिए, अपने स्केल ऑफ प्रोडक्शंस को, अपनी वर्किंग को इंक्रीज़ करने के लिए, स्मूथ फंक्शनिंग के लिए करते हैं। लेकिन Retrenchment Strategy में जो हम strategy फ्रेम कर रहे हैं वो इसे डिक्रीज़ करने के लिए कर रहे हैं, राइट। तो क्योंकि ये नाम ही क्या है, रिट्रेंचमेंट मीन्स कट थ्रोट करना, कम करना, कट डाउन करना या छटनी करना। तो यहाँ पे पूरी strategy हमारे नॉर्मल स्केल ऑफ ऑपरेशंस को डिक्रीज़ करने के लिए बनाई जाती है। तो ये एक तरीके का प्रोसेस होता है जहाँ पे हम उन सारे प्रोडक्ट्स को, उन सारे सर्विसेज को, उन सारी एक्टिविटीज़ को कट डाउन करते हैं जो कि हमें प्रॉफिट मेकिंग नहीं होती हैं, जिनसे हमें हम बिजनेस में प्रॉफिट अर्न नहीं कर पा रहे होते हैं, या जिस फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को हम गेन करना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं, वो हम नहीं कर पा रहे होते हैं। जिन भी एक्टिविटीज़, जिन भी गुड्स एंड सर्विसेज की वजह से, उनको कम करना ही Retrenchment Strategy होती है। सो, यहाँ पे अगर हम बात करें strategy के टाइप्स की, तो ये हम कैसे करेंगे, ये कट, कट डाउन कैसे करेंगे इन ऑपरेशंस को, तो तीन तरीके से। तो फर्स्ट क्या हो गया, Turnaround, दूसरा क्या हो जाता है divestment, and third is what, Liquidation. तो हमने पहले भी कहा है Retrenchment Strategy एक प्रोसेस है, तो प्रोसेस में एक के बाद एक आता है। तो वैसे ही ये जो तीनों टाइप्स हैं इसके, Turnaround, डाइवेस्टमेंट या Liquidation की किस तरीके से हो सकती है, किन किन तरीकों से, तो ये एक के बाद एक आती है। जैसे पहले हम क्या अप्लाई करते हैं, Turnaround, अगर वो, अ, हमारे इफिशिएंट नहीं होती तो हम डाइवेस्टमेंट में जाते हैं, अगर वो भी नहीं होती है देन हम Liquidation में जाते हैं। तो अब हम एक एक strategy को देखते हैं कि हम इसमें क्या करेंगे। सो हम फर्स्ट लेते हैं turnaround strategy. Turnaround strategy जैसा नेम बता रहा है, ये क्या है, reversing an adverse trend. Turn around, वापस से आप इसको रिवर्स कर रहे हो, पर किन चीज़ों को रिवर्स कर रहे हो, जो नेगेटिव रिजल्ट हमें दे रही थी, जो एडवर्स रिजल्ट हमारा जा रहा था, तो उसको हम रिवर्स कर रहे हैं, मतलब उसको हम वापस से प्रॉफिट में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। हम ऐसे स्ट्रैटेजीज को अडॉप्ट करेंगे जिनके थ्रू हमारी ये नेगेटिव ट्रेंड्स के जो एक्टिविटीज़ हैं वो ख़त्म हो सके और वो किस में कन्वर्ट हो सके, प्रॉफिट में कन्वर्ट हो सकें। तो बेसिकली यहाँ पे हम क्या करते हैं, कंपनी उन चीज़ों को, उन एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करती है, मैनेज करती है जिनके थ्रू आप इनको प्रॉफिट में कन्वर्ट कर सकें। तो इसके लिए हमें क्या करना है, जैसे टॉप लेवल मैनेजमेंट है, कई बार ऐसा होता है कि टॉप लेवल मैनेजमेंट को ही चेंज करना पड़ जाता है। यहाँ पे इंटरनल और एक्सटर्नल हम दोनों तरीके से काम कर सकते हैं। Turn turnaround strategy internal भी होती है एंड एक्सटर्नल भी होती है। मीन्स हमें इंटर हमें क्या करना है, एक होता है ना कि रिहेबिलेशन आप चला रहे होते हो, आप वापस से कोशिश करते हो कि कैसे भी करके इन चीज़ों को हम प्रॉफिट में कन्वर्ट कर सकें। अगर हमें लगता है कि हमारे टॉप लेवल मैनेजमेंट में चेंजेस लाके हम इन्हें चेंज कर सकते हैं, हम वापस से उस लॉस मेकिंग यूनिट्स को या लॉस मेकिंग गुड्स एंड सर्विसेज को हम प्रॉफिट मेकिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं तो हम टॉप लेवल में चेंज कर देते हैं, हम कॉस्ट को रिड्यूस करते हैं, हम इंटरनल कोऑर्डिनेशंस को और अच्छा करने की कोशिश करते हैं, फंडिंग वगैरह एक्स्ट्रा फंड लगाने से अगर ये चीज़ हो सकती है तो एक्स्ट्रा फंड उसमें इंट्रोड्यूस करते हैं। और भी बहुत सारे तरीके हैं जिनके थ्रू हम ये कर सकते हैं। और क्या करना है हमारा मोटिव कि इसको प्रॉफिटेबल में कन्वर्ट करना। So basically turnaround strategy adverse trend negative को प्रॉफिट में कन्वर्जन की स्ट्रैटेजी होती है, जहाँ पे हम इनमें से कोई भी डिसीजन लेके आ, उसे प्रॉफिट में कन्वर्ट करते हैं, राइट। सेकंड देखते हैं, second is what, divestment strategy. अब Divestment strategy क्या होता है, ये एक तरीके से रिहैबिलिटेशन है या रीस्ट्रक्चरिंग प्लान है। जब हम कब अडॉप्ट करते हैं, जब हमारी Turnaround Strategy काम नहीं करती। हमने Turnaround तो अटेम्प्ट किया, कोशिश की, लेकिन उसके बाद भी हमारा काम नहीं हो पाया। जो भी चीज़ें लगानी थी हमने सब कुछ लगाया और फंड लगा दिया, मैनेजमेंट को चेंज कर दिया, लोगों में कोऑर्डिनेशन बिठाया, है ना, इनपुट्स नए ले आए, जो भी कर सकते थे हमने किया, लेकिन उसके बाद भी हम उसे प्रॉफिट में कन्वर्ट नहीं कर पाए। तो हम क्या कर रहे हैं, वापस से रीस्ट्रक्चरिंग कर रहे हैं। अब यहाँ पे रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब जैसे आप आप रीस्ट्रक्चर करते हो ना किसी चीज़ को कि दोबारा से बना रहे होते हो, तो यहाँ पे हम वही काम करते हैं। यहाँ पे कैसे करेंगे, जैसे कि जो भी हमारी बिजनेस में जैसे हमारी कई यूनिट्स चल रही हैं, तो उसमें से जो यूनिट्स हमारी लॉस मेकिंग है, जिन गुड्स एंड सर्विसेज में हमें लॉस हो रहा था, वो जिस यूनिट्स को बिलोंग करती हैं उसे हम क्या कर देते हैं, लिक्विडेट कर देते हैं या सेल कर देते हैं। तो it involve cell और liquidation of a portion of business या मेजर डिवीज़न या प्रॉफिट सेंटर या वो स्ट्रैटेजिक बिजनेस यूनिट। हम पर्टिकुलरली उस सेगमेंट को, उस यूनिट को, उस पोर्शन को हम क्या कर देते हैं, सेल कर देते हैं, बंद कर देते हैं जो हमें लॉस कर रही थी। पहले तो Turnaround हमने कोशिश किया कि उसमें पैसे लगा के चीज़ों को चेंज करके उसको प्रॉफिट में कन्वर्ट करें, पर जब हमसे वो नहीं हो पाया तो हमने क्या किया, उस यूनिट को ही बंद किया। इसके पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है कि भाई पूरा हम लॉस बियर कर रहे हैं पर्टिकुलरली एक सेगमेंट की वजह से, तो उस सेगमेंट की वजह से अगर मुझे लॉस आ रहा है, उस हम जहाँ दूसरे सेगमेंट से प्रॉफिट कमाते हैं उस प्रॉफिट को हम इस लॉस को ख़त्म करने को, मिटिगेट करने में लगा दे रहे हैं, तो अल्टीमेटली हमारा प्रॉफिट कम हो जा रहा है। तो बेटर ऑप्शन क्या है, इस यूनिट को ही बंद करो, इस सेगमेंट को ही बंद करो। That is divestment strategy. Main हम इसीलिए इस स्ट्रैटेजी को अडॉप्ट करते हैं। अब जैसे एक एग्जांपल अगर लेते हैं, मान लीजिए हिंदुस्तान यूनिलीवर है, एच यू एल है, अब वो बहुत सारे प्रोडक्ट्स बना रहे हैं ना, मान लीजिए वो सर्फ भी एफ एम सी जी के गुड्स बनाते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लीजिए वो सोप बना रहे हैं, डिटर्जेंट्स बनाते हैं, कोल टूथपेस्ट कोलगेट वगैरह या जो भी टूथपेस्ट बना रहे हैं। अब हमें दिख रहा है कि टूथपेस्ट में हमें अच्छा खासा इनकम नहीं हो रही है, तो हमने क्या किया, इस टूथपेस्ट की पूरी यूनिट को ही बंद कर दिया। हमने पूरी कंपनी बंद नहीं किया, हमने पर्टिकुलर उस सेगमेंट, उस यूनिट को बंद किया। That is divestment strategy. Okay, तो अब यहाँ पे जैसे ये हम अप्लाई क्यों करते हैं, ऐसा करते क्यों हैं, तो अगर हमारा दिखता है कि जो पर्टिकुलर बिजनेस है हमें ऐसा लग जाता है कि वो कंपनी में इंटीग्रेट नहीं कर पा रहा है, कंपनी के ऑब्जेक्टिव से वो मैच नहीं हो रहा है, वो कहीं ना कहीं मिसमैच हो जा रहा है। हम एक टेक्सटाइल को लेके चल रहे थे और हमने नया इन्वेंशन किया था कि पर्टिकुलर रिटेल वो एफएमसीजी का भी हमने लॉन्च कर दिया। लाइक जैसे आपने देखा रिलायंस को देखा था, रिलायंस पेट्रोलियम पे, फ़ोन में, देन वो क्या टेक्सटाइल में भी आ गई, है ना। सपोज़ करिए कि उसको लगता है कि टेक्सटाइल वो ले तो आई लेकिन बाकी सेक्टर से वो मैच नहीं करती और लगातार टेक्सटाइल में उनको लॉस हो रहा होता है, रिलायंस ट्रेंड है ना शोरूम, तो लगातार उनको वहाँ पे लॉस हो रहा होता है। तो वो क्या कहते हैं कि कंपनी का जो ऑब्जेक्टिव है, कंपनी में वो मैच नहीं हुई, कोशिश तो की गई पर वो मिसमैच हो गई और फिर उन्हें वो डाइवेस्ट करनी पड़ी, उन्हें बंद करनी पड़ी। दैट इज़ ये रीज़न है आपका। या फिर हम ये देखते हैं कि कंटिन्यूअस नेगेटिव कैश फ्लो हो रहा है, हम लॉस में जा रहे हैं उस पर्टिकुलर बिजनेस से, तब हम Divestment strategy को अडॉप्ट कर लेते हैं। या हमको दिखता है कि इससे बेटर कोई अल्टरनेटिव अवेलेबल है, हम इसमें पैसे लगा रखे हैं जो कि लॉस हमें दे रहा है, बल्कि हम इसे बंद करके उन पैसों को कहीं और इन्वेस्ट कर दें तो हम उससे ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो अगर हमें बेस्ट अल्टरनेटिव दिख रहा होता है तो भी हम उस लॉस मेकिंग यूनिट्स को बंद कर देते हैं। तो ये सारे वो कुछ रीजंस हैं जिनकी वजह से हम Divestment strategy पे जाते हैं। अच्छा, ऐसा भी ज़रूरी नहीं कि हम पहले Turnaround अप्लाई करेंगे देन डाइवेस्टमेंट में जाएंगे। समटाइम ऐसा भी होता है कि हम Turnaround में जाते ही नहीं हैं और सीधा हम उसको इग्नोर करके हम सीधा डाइवेस्टमेंट लगा देते हैं। ये डिपेंड करता है कंपनी के परसेप्शंस पे या उनके प्रोस्पेक्टिव पे वो क्या चाह रहे हैं। देन थर्ड स्ट्रैटेजी हम देखते हैं। Third strategy is what? Liquidation strategy. Liquidate करना मतलब पूरी तरीके से बंद कर देना। तो अब जब ये क्या ऐसी स्ट्रैटेजी है, ये Retrenchment की सबसे एक्सट्रीम लेवल हो गया, मतलब एक तरीके से हम कह सकते हैं ये अनप्लीजेंट स्ट्रैटेजी है, हम नहीं चाहते कि हमको ये स्ट्रैटेजी अडॉप्ट करनी पड़े एंड देन हम अगर वो अडॉप्ट करते तो वो है Liquidation Strategy. यहाँ पे क्या है, पहले की दोनों स्ट्रैटेजी काम नहीं आती हैं। आपने Turnaround भी किया, आपने बाकी चीज़ों को चेंजेस किए, सब कुछ किया कि प्रॉफिट हो नहीं हुआ, पर्टिकुलर सेगमेंट को आपने बंद भी कर दिया, सेल भी कर दिया, उस एसेट्स को सेल कर दिया, उसके बाद भी नहीं हुआ, देन आप क्या करते हैं, पूरे बिजनेस को परमानेंटली शट डाउन कर देते हैं। Where you permanently shut down the business and sell all of your assets, सब कुछ बंद कर देते हैं, आपने वो बिजनेस ही बंद कर दिया, अपनी कंपनी ही बंद कर दी, दैट इज़ Liquidation. जब हम कंटिन्यूअस लॉस में गए, सारा कुछ अप्लाई किया पर हम उसको प्रॉफिट में कन्वर्ट नहीं कर पाए, देन लॉस बियर करने से बेटर ऑप्शन क्या होता है कि हम उसको बंद कर दें। तो एक्चुअली इसमें कहा जाता है, कहा क्या जाता है कि आप बैंकरप्ट हो जाएं, उससे बेटर ऑप्शन है कि आप उसे बंद कर दें। इसीलिए ये माना जाता है कि ये सबसे लास्ट रिजॉर्ट है कि अब कोई ऑप्शन हमारे पास नहीं बचा तो फिर हम यही ऑप्शन को अडॉप्ट करें। ऐसा इस चीज़ के बारे में हम Liquidation Strategy के लिए कहते हैं। और ऐसा कब होता है, जब हमें ये लगता है ना कि dead business is worth more than a life. अगर आप बंद, इसको बंद कर दो, उसके सारे एसेट्स को सेल कर दो, तो भी आप इतना पा जाओगे जितना कि आप उसको चलाने पे नहीं पा रहे हो। That is the main reason of liquidation strategy, right. So I hope आपको तीनों स्ट्रैटेजीज क्लियर हुई होंगी।
और समटाइम्स इन सब के अलावा हम Liquidation Strategy, कॉम्बिनेशन स्ट्रैटेजी पे भी जाते हैं। कॉम्बिनेशन स्ट्रैटेजीज कहीं कहीं मेंशन होती है। ये स्ट्रैटेजी क्या होती है, जब हम Turnaround और एक साइड हम Turnaround अप्लाई कर रहे हैं और दूसरी साइड हम डाइवेस्टमेंट यूज़ कर रहे हैं, मतलब एक से ज़्यादा स्ट्रैटेजीज को एक साथ अप्लाई करना। प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है, पर ये कहा जाता है कि कॉम्बिनेशन स्ट्रैटेजी भी एक स्ट्रैटेजी है रिट्रेंचमेंट की। सो आई होप आपको क्लियर होगा। Wish you all the best. Thank you so much.